नमस्कार साथियों, मैं आपका मित्र आशीष तायल WCL संवाद की इस कड़ी में आपको मिलवाने जा रहा हूं कोल इंडिया के पूर्व ED Coordination तथा कोल इंडिया अध्यक्ष के तकनीकी सचिव Shri M. K. Singh sir से। सर, आज के इस कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। नमस्कार सर, आपने लगभग चार दशकों तक कोल इंडिया को अपनी सेवाएं दी। अपने करियर के शुरुआती दौर से अभी तक की अपनी जीवन यात्रा हमारे कोयला परिवार के साथ साझा करने की कृपा कीजिए।
Thank you Tayal साहब फॉर the question. 1985 के सितंबर से मैंने अपने करियर की शुरुआत की सीसीएल में, सेंट्रल कोलफील्ड्स की सिरका खदान से अरगड़ा एरिया में मेरी पहली पोस्टिंग थी। उसके बाद 89 में मैं पुंडी कुजू एरिया में पदस्थ हुआ। ऑनवर्ड्स 93 में नॉर्थ कर्णपुरा एरिया में डकरा और केडीएच में 2001 तक काम किया। तब तक मैं E5 हो चुका था और E6 में मुझे WCL transfer हुआ, जिसके तहत यहाँ मैंने माजरी और वनी नॉर्थ एरिया में काम किया। और 2007-8 में M2 होने के बाद I came to WCL as TS to CMD और WCL में 2016 तक मैं रहा, जिसका कुछ पीरियड 2012 तक समझे कि TS to CMD के तौर पर, और 2012 के बाद 2016 तक HRD में काम किया, ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट। इसके अतिरिक्त उस दौरान मेरे पास पब्लिक रिलेशंस का भी कार्यभार रहा। 2016 में मेरी पदस्थापना कलकत्ता में कोल इंडिया मुख्यालय में हुई, जहां मैंने प्रोजेक्ट मॉनिटरिंग का काम संभाला। 2018 से 2023 तक रिटायरमेंट होने तक मैं अल्टीमेटली TS2 chairman के पद पे रहा। कोल इंडिया मुख्यालय में शीर्ष पद पे अपनी सेवाएं प्रदान करने का सौभाग्य हुआ।
सर, माइनिंग तथा अन्य क्षेत्रों में WCL ने पिछले तीन वर्षों में अनेकों नए आयाम स्थापित किए हैं। इस विषय पर आप हमारे कोयला परिवार को क्या बताना चाहेंगे?
इनफैक्ट 2001 से मैं ही मैं WCL को एक प्रोग्रेसिव कंपनी के तौर पर देखता हूँ और यहाँ काम करने में और टेक्नोलॉजी इन्फ्यूजन में इस कंपनी ने नए आयाम स्थापित किए हैं। अर्लियर उन दिनों ये तय पाया जाता था कि सरफेस माइनर यहाँ की खदानों के लिए सही टेक्नोलॉजी नहीं है, क्योंकि हमारा ग्रेडियंट हाई है। उसको भी दूर करते हुए ये बताते हुए मुझे गर्व होता है कि हमारी कंपनी ने, WCL ने छः छः सरफेस माइनर फेसेज चालू कर दिए हैं और कोल क्वालिटी में इसका निष्पादन 80% से ज़्यादा है। उसके साथ साथ चाहे अंडरग्राउंड में कंटिन्यूअस माइनर का इन्फ्यूजन हो, चाहे मैन राइडिंग सिस्टम का इन्फ्यूजन हो, WCL कोयला परिवार में एक अग्रणी कंपनी के तौर पर अपने आप को स्थापित कर चुकी है। ये ये सभी के लिए गर्व की बात है।
सर, पिछले तीन वर्षों में WCL में किए गए तकनीकी विकास के बारे में आपके विचार हमारे WCL परिवार को बताएं।
जैसा कि मैंने बताया कि WCL ने सरफेस माइनर का इम्प्लीमेंटेशन किया, WCL ने कंटिन्यूअस माइनर का इम्प्लीमेंटेशन किया, WCL ने एक न्यू कंसेप्ट शुरू किया ओबी टू सैंड, जिसमें हमारा जो वेस्ट रिसोर्स है ओवरबर्डन, उससे सैंड बनाने की प्रक्रिया शुरू की और इस WCL के इस प्रकल्प को सभी सब्सिडरीज ने एक साथ लिया, जिसमें NCL और ECL ने ऑलरेडी चालू कर दिया है। और WCL ने एक और नई तकनीक शुरू की आई ट्रिपल सी की, इंटीग्रेटेड कंट्रोल कमांड सिस्टम, जिसमें इसकी माइंस की real time monitoring for crowd control, for fleet management हो रही है। ये भी एक नोवेल टेक्निक है जिसको कोल इंडिया की सभी सब्सिडरीज ने अपने अंदर समाहित किया।
सर, पिछले वित्तीय वर्षों में WCL ने कोयला उत्पादन, प्रेषण तथा ओबी रिमूवल के क्षेत्र में नित नए ऐतिहासिक कीर्तिमान स्थापित किए हैं। इन उपलब्धियों को आप किस तरह देखते हैं और भविष्य में कंपनी की क्या संभावनाएं हैं?
मुझे 2014 का कालखंड याद आता है, जब ये अमूमन तय हो चुका था कि WCL का प्रोडक्शन 38 मिलियन टन से ज़्यादा नहीं हो सकता है। नेचुरली जितने भी HODs थे सबका मत था कि ये कंपनी 40 मिलियन टन से ज़्यादा अगर करेगी तो इसका कोयला ही ख़त्म हो जाएगा, सो इसको अपना प्रोडक्शन कंजर्व करना चाहिए। उस परिकल्पना को त्यागते हुए कंपनी ने अभी इस साल संभवतः अड़सठ मिलियन टन का लक्ष्य रखा है, जिसको ये पूरा करने जा रही है। WCL की समस्या उस समय थी, आज भी है, कि इसके नए प्रोजेक्ट्स का कॉस्ट बहुत ज़्यादा होता है, उनकी वायबिलिटी का इशू होता है। उस इशू को WCL ने तोड़ा कास्ट प्लस पॉलिसी से, माइन स्पेसिफिक पॉलिसी से, और WCL निरर, निरंतर प्रगति के पथ पर है। अभी का जो बेस लाइन सेट है वो है कि ये कंपनी एग्जिस्टिंग रिसोर्सेज में 70 मिलियन टन के लक्ष्य को करते करते आगे बढ़ते रहेगी।
सर, आपका जीवन अनुभवों से परिपूर्ण रहा। कोयला उद्योग में प्राप्त हुए कुछ यादगार अनुभव और उनसे मिली जीवन की सीख हमारे कोयला परिवार के साथ साझा करने की कृपा कीजिए।
जब पीछे मुड़ के देखता हूँ तो ये पाता हूँ कि I was lucky enough to get good subordinates and good opportunities and good bosses of course. Subordinate से मेरा कहना ये था कि we always worked in a team. Team delivered the result, result was shared in the team. I got benefit as a team leader. Good opportunities because I was in the field. वहाँ से मुझे मौका मिला कि कारपोरेट कल्चर देखने का as T S to C M D to support the highest office, और संभवतः यही अनुभव मुझे कोल इंडिया में भी as T S to chairman या ईडी Coordination के तौर पर एक सक्सेसफुल पारी पूरी करने में मैं सक्षम रहा। बॉसेज का आशीर्वाद हमेशा रहता था। बॉसेज का जो पार्ट अपने अंदर मैं देखता हूँ तो अपनी जगह पर है। सबॉर्डिनेट्स में मैं निश्चित तौर पर बहुत ज़्यादा सामाजिक नहीं था, वो कमी हमारे सबॉर्डिनेट्स पूरी करते थे and I relied on them and I can for sure nobody has dissed me. This is the greatest achievement I can have from my professional life. अनुभव बहुत सारे रहे हैं, अभी किसी एक को कह पाना संभव नहीं है। ये ज़रूर है कि कोल इंडिया के दौरान जो सबसे बड़ा टास्क होता था वो है कोल इंडिया का फाउंडेशन डे मैनेज करना। सबका सहयोग चाहिए था। जितने पुराने सीएमडीज डायरेक्टर्स कोल इंडिया के हैं और सब्सिडरीज के जो डायरेक्टर्स कोलकाता बेस्ड हैं, उनको बुलाना, सभी की देखभाल, प्रोग्राम मैनेज करना, उसमें honourable minister of coal, secretary coal की भी आमद रहती थी, उसको सक्सेसफुली मैनेज करना हमारा सबसे बड़ा अचीवमेंट मैं मानता हूँ। और उसमें भी I always delegated the responsibility. One Mister P R Prasad, I, I can take his name in my office. I had delegated him full authority and told कि I will not guide you, you will guide the team. And Prasad did well during my tenure, and we were always successful in managing Coal India Foundation Day, the biggest function of the corporate, in a very big way. That was the achievement I cherish.
Sir, कोयला परिवार से जुड़े कर्मियों और अधिकारियों को WCL संवाद मंच के माध्यम से आप क्या संदेश देना चाहते हैं?
कोयला परिवार से जुड़े हुए कर्मचारियों को मैं ये संदेश देना चाहता हूँ कि बहुत बार मेरी जो बात होती है नए मैनेजमेंट ट्रेनीज से, वर्कर्स से, डिफरेंट स्ट्राटा में, सबके मन में ये दुविधा है कि कोल का भविष्य क्या होगा। इस संदर्भ में एक छोटी सी बात ये सोच लें कि कोल बेस्ड पावर जनरेशन की जो इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है वो 208 गीगावाट है out of 428 gigawatt of electricity generation capacity of the India.
That is 48 percent. 48 percent installed capacity से कोल के द्वारा जो बिजली बनती है वो चौहत्तर परसेंट बनती है। नेचुरली कोल अपने इंस्टॉल्ड कैपेसिटी से ज़्यादा प्रोडक्शन, ज़्यादा बिजली का उत्पादन कर रहा है। नेचुरली कोल पर डिपेंडेंस इंडिया की रहेगी और इवन दो तक भी कोल का उपयोग बेस लोड के तौर पर होगा। इसलिए कोल इंडिया का भविष्य निसंदेह उज्जवल है। अब तो कोल इंडिया बिजली उत्पादन में भी आगे बढ़ रहा है और निश्चित तौर पर इसके दो पावर प्लांट की योजना आगे बढ़ रही है। तो कोल इंडिया कोल के नए आयाम भी खोजेगा, coal gasification, thermal power, coal use and in different industries. So भविष्य को लेकर के कोल इंडिया के परिवार को चिंतित होने की कोई आवश्यकता नहीं।
सर, WCL संवाद कार्यक्रम के बारे में आपके विचार हमें बताएं।
ये निसंदेह सराहनीय कार्यक्रम है और इस कार्यक्रम को जरूरी है कि कोल इंडिया की अन्य सब्सिडरीज, कोल इंडिया हेडक्वार्टर में भी इसको जारी किया जाए और इसी तर्ज पर इसको एक्सपैंड किया जाए ताकि ये संवाद चलता रहे और सोशल मीडिया के माध्यम से जो कोल इंडस्ट्री, कोयला परिवार के बीच का जो संवाद है वो निर्बाध, निरंतर प्रवाहित होता रहे।
सर, आज के इस कार्यक्रम में आप हमारे साथ उपस्थित हुए, आपने बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी, अपने यादगार अनुभव हमारे कोल इंडिया परिवार के साथ साझा किए, इसके लिए हम आपका धन्यवाद करते हैं। नमस्कार।
Thank you.
साथियों, WCL संवाद कार्यक्रम को आपने खूब सराहा, ढेर सारा प्यार दिया। इस कार्यक्रम को और अच्छा बनाने के लिए हम आपके सुझाव निरंतर आमंत्रित करते हैं। नमस्कार।